नमस्कार, AONE NEWS में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ चेतना चौधरी। चलिए नजर डालते हैं प्रादेशिक खबरों पर। पिछले ही महीने जारी हिंसा कश्मीर में अभी भी जारी है। रह रहकर अलग अलग स्थानों से घटनाओं की सूचनाएं आ रही हैं। केंद्र के प्रयासों और राज्य सरकार की कार्रवाई के बाद भी स्थिति पर पूरी तरह से काबू नहीं किया जा सका है। यही नहीं, अब जम्मू कश्मीर कई अलग शहरों तक हिंसा की आग फैल रही है। कश्मीर में जारी हिंसा की आग जम्मू के राजौरी, किश्तवाड़ा, भद्रवाह, डोडा और रामबन जिलों तक पहुंच चुकी है। इन जिलों में बीती रात एक सांप्रदायिक के लोगों ने देश विरोधी नारे लगाए। इस स्थिति को देखते हुए पुलिस प्रशासन ने एहतियातन जम्मू में मोबाइल इंटरनेट पर रोक लगा दी। महाराष्ट्र में सावित्री नदी में आई बाढ़ में बुधवार को ब्रिटिश कालीन महाड़ पुल बह जाने से राज्य परिवहन की दो बसें और चार पांच निजी वाहन बह गए, जिससे कम से कम बयालीस लोग लापता हैं। इस बीच विपक्षी दलों की मांग के आगे झुकते हुए मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने हादसे की न्यायिक जांच के आदेश दे दिए हैं। आपको बता दें कि हादसे में डूबे तेरह लोगों के शव निकाले गए, जो अरब सागर में सौ किलोमीटर तक बह गए थे। दिल्ली के उपराज्यपाल नजीब जंग ने दिल्ली उच्च न्यायालय के फैसले को ऐतिहासिक करार देते हुए कहा है कि जब हम निर्वाचित होते हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि हम शासक हैं, इसके बजाय हमें अपनी भूमिका एवं काम तक सीमित रहते हुए कार्य करना होता है जो कि संविधान के ढांचे में हो। आपको बता दें कि जंग की ये टिप्पणी दिल्ली उच्च न्यायालय के द्वारा कहे जाने के कुछ घंटे बाद आई है कि उपराज्यपाल राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के प्रशासनिक प्रमुख है और आप सरकार की ये दलीलें आधारहीन है कि वह मंत्रिपरिषद की सलाह पर काम करने के लिए बाध्य है। बीएसपी प्रमुख मायावती ने गुजरात पहुंचकर कथित गौरक्षकों के अत्याचार के खिलाफ दलितों से मुलाकात की। उन्होंने दलितों पर हमले की बढ़ती घटनाओं के लिए बीजेपी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को जिम्मेदार ठहराया। आपको बता दें कि मायावती 11 जुलाई को ऊना में हमले के शिकार चार दलितों से एकजुटता करके सिविल अस्पताल पहुंची। अपने समर्थकों की वाहवाही के बीच मायावती गुजरात सरकार और कांग्रेस दोनों पर बरसी। उन्होंने कहा कि जब तक उन्होंने उन्होंने ये मामला संसद में नहीं उठाया तब तक दोनों पार्टी इस मुद्दे पर मौन रही। यूपी के पूर्व खेल राज्य मंत्री जितेंद्र जायसवाल की हत्या के केस में आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई है। ये मामला उन्नीस सौ चौरानवे में गोरखपुर में हुए एक, एक हत्या का था, जिसमें अदालत ने जितेंद्र को दोषी करार देते हुए आईपीसी की धारा 302 और 102 बी के तहत सजा दी। उनके सहयोगी महराज को भी उम्र कैद की सजा मिली है। आपको बता दें कि गोरखपुर के पिपराइच क्षेत्र से पूर्व विधायक जितेंद्र जायसवाल मुलायम सरकार में गृह मंत्री रहे हैं। राजस्थान की राजधानी जयपुर में स्थित हिगोनिया गौशाला में गायों की मौत के मामले में हाईकोर्ट ने गहरी चिंता जताई है।
जस्टिस महेश चंद्र शर्मा की अदालत ने कहा है कि आखिर दो सप्ताह में कैसे 500 गायों की मौत हो गई, जिम्मेदार अधिकारियों के खिलाफ क्या कार्रवाई हो रही है। कोर्ट ने कहा है कि अधिकारियों की इच्छा शक्ति के बगैर हालात नहीं सुधर सकते, अधिकारियों की इच्छा शक्ति के बगैर गायों की मौत नहीं रुक सकती। आपको बता दें कि गौशाला के ये हालात तब हैं जब सरकार 15 करोड़ रुपए सालाना गौशाला के लिए देती है। बिहार के मानसून सत्र में सदन की कार्रवाई से फुर्सत मिलते ही स्वास्थ्य मंत्री तेज प्रताप यादव विधानसभा की कैंटीन में पहुँच गए। लगे हाथों खुद ही समोसा तलकर देखा। लगभग 15 मिनट तक हॉल से लेकर रसोई तक घूम घूम कर जायजा लिया। वहाँ बनाए जा रहे और पहले से तैयार खाने के सामान की गुणवत्ता की जांच की। स्वास्थ्य मंत्री ने कैंटीन के मैनेजर को बुलाकर पूरी साफ सफाई रखने का आदेश दिया। उत्तराखंड के शिक्षा मंत्री प्रसाद नैथानी के पास मदद की गुहार लगाने विधानसभा पहुँची एक शिक्षिका मंत्री बैठक के दौरान बेहोश होकर फर्श पर गिर पड़ी। शिक्षिका के बेहोश होते ही अफरा तफरी मच गई। शिक्षा मंत्री ने महिला को उठाने का प्रयास किया, लेकिन जब महिला होश में न आई तो उसे बगल के ही मंत्री के दफ्तर में उठाकर ले जाया गया, जहाँ पर प्राथमिक उपचार के बावजूद होश में आने पर उसे 108 के जरिए ऋषिकेश स्थित एम्स भेज दिया गया। वहीं बाद में शिक्षा मंत्री ने तबादले का आदेश दिया। आपको बता दें कि शिक्षिका किडनी की बीमारी से ग्रस्त है और वह लंबे समय से विभागीय अधिकारियों के पास अपने तबादले की गुहार लगा रही है। उत्तर प्रदेश के कानपुर शहर के चकेरी पुलिस स्टेशन की अहिरवा चौकी में पुलिस हिरासत में एक दलित की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई। इस घटना के बाद कानपुर के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक शलभ माथुर ने अहिरवा चौकी प्रभारी समेत चौदह पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया तथा शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजकर मामले की जांच के आदेश दिए हैं। आपको बता दें कि इस घटना के विरोध में परिजनों ने चकेरी पुलिस स्टेशन के सामने सड़क जाम कर हंगामा किया और पुलिस स्टेशन पर मामूली पथराव भी किया। यूपी के सीएम अखिलेश यादव ने जनेश्वर मिश्र के चौरासीवें जन्मदिवस पर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। इस मौके पर सपा सरकार की उपलब्धियाँ भी गिनवाई गई। उन्होंने कहा, जितना सरकार समाजवादी पार्टी ने किया है उतना काम कभी नहीं हुआ है। अखिलेश यादव ने कहा कि नेताजी की जो सोच थी हम उसे आगे बढ़ा रहे हैं। वहीं अखिलेश ने विकिपीडिया पर निशाना साधा और कहा कि पिछली सरकार ने खजाना लूटा था। उन्होंने कहा कि हमारे पार्क बसपा से अच्छे हैं, जनता तुलना करेगी तो सपा सरकार को बेहतर पाएगी। इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। आगे भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, आप देखते रहिए AONE NEWS.